Hello everyone, so welcome back to UpVilla Update और फिर से एक बार स्वागत है आपका हमारे चैनल में। सो, जैसा कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि ये वीडियो किस रिगार्डिंग होने वाली है। सो, जी हाँ, जो इस बार की RGPV 2022 की एग्ज़ाम आ रही है, जो कि काफ़ी लंबे टाइम बाद फर्स्ट ईयर के लिए ऑफलाइन एग्ज़ाम होने वाली है, उसको लेकर बहुत सारे बच्चे बहुत ही ज़्यादा टेंशन में है बिकॉज़ बहुत सारे बच्चों ने अपनी पढ़ाई अच्छे से परस्यू नहीं करी है, थोड़ा सा इसको लापरवाही से करा है बिकॉज़ इसके पहले जो सिनेरियो था वो बिल्कुल भी ऐसा था कि हम लोग पास हो जा रहे थे कैसे भी अपनी ऑनलाइन एग्ज़ाम्स में, बट इस बार है ऑफलाइन एग्ज़ाम्स और पेपर जो है वो थोड़ा सा टफ आने वाला है। और जो सब्जेक्ट जिसका नाम आपके सामने लिखा हुआ है that is M two engineering mathematics two, ये एक one of the toughest subject होता है हमारे engineering, पूरे होल engineering करियर का। सो, हमको इसके अंदर क्या क्या चीज़ें देखनी है वो आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और हाँ, अगर ऐसी और वीडियोस आप चाहते हैं तो नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं आपको ज़रूर ऐसी और वीडियोस दूसरे सब्जेक्ट्स के ऊपर भी बनाकर दूंगा। सो, अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन प्रेस करना मत भूलिएगा। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, इसके अंदर जो वेरियस यूनिट्स हैं उसके अंदर हम यूनिट वाइज इसको देखने वाले हैं। और सबसे पहले मैं चलूँगा यूनिट नंबर वन पर, जो जो टॉपिक्स मैं बता रहा हूँ आपको वही पढ़ना है। सो, देखिए मैं अब नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर चलता हूँ। सो, आपको जो इतना बड़ा सिलेबस है, जो कि बहुत बड़ा सिलेबस है, इसको हम बहुत ही ज़्यादा छोटा करने वाले हैं क्योंकि हमको लगता है कि कुछ थोड़े से ही दिन बचे हैं आपके, बारह जुलाई से मोस्ट प्रोबेबली पेपर स्टार्ट हैं इस बार के ऑफलाइन। सो, जो इतना बड़ा सिलेबस है हम इसको छोटा करने की कोशिश करेंगे ताकि हमको पढ़ना बहुत ही आसान हो जाए और उस छोटे के अंदर हम उस सिलेबस को मिनिमाइज़ करके अपने मार्क्स को कैसे मैक्सिमाइज़ करें वो चीज़ हम यहाँ पर देखने वाले हैं। सो यूनिट वन के अंदर ये उन बच्चों के लिए मैं बता रहा हूँ, ये वाला जो जितने भी टॉपिक सामने लिखे हैं जिन्हें बहुत अच्छे मार्क्स लाने हैं, सिक्सटी फाइव प्लस लाने हैं, ठीक है। मैं उनके लिए भी बताते हुए चलूँगा जिनको सिर्फ पास होना है बॉर्डर पर, क्योंकि ऐसे स्टूडेंट्स भी होते हैं जिनको सिर्फ पास होने के लिए मैटर करता है, सो उनके लिए भी मैं बताऊँगा, ठीक है। सो सबसे पहली चीज़ ये कि linear differential equation of the first order, ठीक है, ये तो सबको पढ़ना है ताकि आप कैसे भी स्टूडेंट्स हो, ये एक सिंपल पोर्शन है इस चैप्टर का। सो इसको हर स्टूडेंट को पढ़ना ही पढ़ना है, चाहे वो पास होना चाहे या फिर वो कोई टॉपर ही क्यों ना हो, उसको ये वाला पोर्शन कंपलसरी पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद हमारा आ जाता है linear differential equation of higher order with constant coefficients, ठीक है। कांस्टेंट कोफिशिएंट्स के अंदर हमारे क्या मिल जाता है हमको, इक्वल्स टू के हमने अलग अलग केसेस पढ़े हैं इस चैप्टर के अंदर, जिसमें e to the power a x, x to the power n, sine to the power a x and cos a x, ये स्पेशल केसेस है जिनके क्वेश्चन RGPV हर साल डेफिनेटली और डेफिनेटली पूछता है, ठीक है। सो हमको जब पता है कि क्वेश्चन यही आने वाला है, इसी में से आने वाला है, सो हमको इसको छोड़कर बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए। इसमें भी साइन साइन और कॉस वाले सिस्टम और ई की पावर ए एक्स वाला, ये बहुत ज़्यादा बार पूछा जाता है, तो आपको इसकी प्रैक्टिस एटलीस्ट एक बार करनी चाहिए, ठीक है। और सेम ये वाला भी जो टॉपिक है ये भी आपको दोनों कंडीशन में करना है, आप चाहे कैसे भी स्टूडेंट हो। सिंपल भी है, मार्क्स देने वाला भी है और आने की गारंटी भी इसकी है, ठीक है। थर्ड वाला है हमारा होमोजीनियस लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन। ये वाला वो बच्चे जिनको सिर्फ पास होना है वो उसको स्किप कर सकते हैं, स्किप उन्हें करना नहीं चाहिए, बट ये मैं केस बता रहा हूँ कि अगर वो करना चाहें तो उसको कर सकते हैं, बट जिनको अपने 65 के ऊपर रखने हैं उनको डेफिनेटली इसको भी करना चाहिए, ठीक है। तो जो पूरा चैप्टर है उसमें से आपको सिर्फ ये तीन पॉइंट्स को अच्छे से करना है, इन तीन की प्रैक्टिस अच्छे से करनी है। इसकी गारंटी मैं लेता हूँ कि इसके अलावा आपको पेपर में इस चैप्टर से, इस यूनिट से क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा। उसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट यूनिट की तरफ। सो है हमारा यूनिट टू, और इसके अंदर जो सबसे पहला पॉइंट है वो है हमारा series solution based on ordinary point. बहुत ही सिंपल टॉपिक होता है ये वाले क्वेश्चन का। सो इस वाले क्वेश्चंस को आपको किसी भी केस में नहीं छोड़ना है, ताकि किसी भी कैटेगरी के स्टूडेंट हो आपको ये डेफिनेटली करना है। वन नोन सॉल्यूशन मेथड, ये भी आपको किसी भी कंडीशन में करना ही करना है, ठीक है। Normal form, variation of parameter and Bessel's function. अब मैं आपको एक बात बता दूं कि शुरू के जो तीन से चार चैप्टर्स हैं वो चारों चैप्टर एक दूसरे से रिलेटेड है, ठीक है। अगर आप देखोगे तो आपको बहुत सारी चीज़ मिलेगी, आपको सी एफ पी आई वगैरह फाइंड करने को मिलेगा, वो सब आपको चारों चैप्टर में रिलेटेड मिलेंगे। बट जब हम लास्ट के दो चैप्टर्स की बात करते हैं जो कि है हमारा कॉम्प्लेक्स और वेक्टर, सो वो दोनों आपस में इंडिपेंडेंट चैप्टर्स हैं। सो अगर आप पढ़ना स्टार्ट करने वाले हैं, आप अगर पढ़ने के मूड में हैं, तो आप या तो चारों चैप चारों यूनिट स्टार्टिंग की एक साथ लेकर बैठो और उसको निपटा दो, या फिर आप सेपरेट अपना मूड बनाना चाहते हो पढ़ने का तो पहले वेक्टर और कॉम्प्लेक्स को ख़त्म करो, क्योंकि वो भी अच्छा वेटेज रखता है, उसके क्वेश्चंस पहले करो, उसका भी इंपॉर्टेंट मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वो दोनों सेपरेट है, वो इनके ऊपर डिपेंड नहीं करेंगे। पर यहाँ पर ऐसा है कि आपको कहीं ना कहीं पिछला चैप्टर भी थोड़ा बहुत आना चाहिए अगर आप अगला चैप्टर सीखना चाहते हैं तो, ठीक है। सो वो वाला बिल्कुल भी डिपेंडेंट नहीं है, तो आप वहाँ से भी स्टार्ट कर सकते हैं। इसके बाद normal form, variation of parameter and Bessel functions में बेसल्स फंक्शन एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सो इस वाले पोर्शन को आपको हर कंडीशन में करना ही करना है, ठीक है। यूनिट थर्ड की बात अगर हम करें तो formation of partial differential equation सबसे सिंपल है और इसको सबको करना है क्योंकि ये बहुत ही आसान भी है, मार्क्स भी देके जाने वाला है और ये क्वेश्चन डेफिनेटली आता है, पूछा जाता है, ठीक है। और ये वाले जितने भी टॉपिक्स लिखे हैं ये सारे जो आपको स्क्रीन पर दिख रहे होंगे ये डायरेक्ट आपको लगाने वाले क्वेश्चंस हैं जो कि आप कर सकते हो। और ये वाला चैप्टर आपको बहुत ज़्यादा मार्क्स देकर जाता है बिकॉज इससे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं, कभी-कभी 28 मार्क्स और उससे ज़्यादा के भी क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं आपको, और ये आपको बहुत ही ज़्यादा मार्क्स देकर जाता है, साथ ही साथ में बहुत ही सिंपल भी होता है। तो जब बोलते हैं कि हमको एक सब्जेक्ट में एक स्कोरिंग चैप्टर मिलता है, तो एक ये भी एक स्कोरिंग सब्जेक्ट है जो स्टार्टिंग के चार जिनको मैं कह रहा हूँ कि बहुत रिलेटेड है, उसके अंदर ये वाला जो पोर्शन है वो वाला सॉरी, जो स्टार्टिंग के तीन जो एक दूसरे से रिलेटेड है उनमें जो ये वाला है वो पोर्शन आपको मार्क्स देने वाला है सबसे ज़्यादा, ठीक है। इसके अंदर लैग्रेंजेस इक्वेशन, चारपिट्स इक्वेशन और homogeneous linear partial differential equation, ये तीनों तो इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हर बार अगर आप पेपर उठा के देख सकते हो पिछले, पिछले कुछ ईयर्स के, आपको हर बार इसका क्वेश्चन दिखेगा। इसमें भी स्पेशली चारपिट्स मेथड की मैं बात करूँ, चारपिट्स इक्वेशन की मैं बात करूँ, तो वो आपको 101% देखने को मिलेगा। सो आपको चारपिट को पहले उठाना है अगर आप करने बैठ रहे हैं तो, ठीक है। उसके बाद जब हम यूनिट 4 की बात करते हैं, सो यूनिट 4 के अंदर आपको मिल जाता है method to find conjugate function, ठीक है। कॉन्जुगेट फंक्शन फाइंड करना बहुत ज़्यादा सिंपल होता है, ये हमारे कॉम्प्लेक्स की बात हो जाती है, ठीक है। जब इसको आप बेसिक से पढ़ना स्टार्ट करेंगे तो बहुत सिंपल हो जाता है। Harmonic and C R equation भी बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमली सिंपल है। अब देखो इतने बड़े बड़े नाम देख के जो एवरेज स्टूडेंट्स होते हैं वो लोग को लगता है कि क्या क्या पढ़ना है यार, क्या क्या चीज़ें हैं, बट जब आप इसको करने बैठोगे तब आपको समझ में आएगा कि ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल चीज़ें हैं, ठीक है। सो आपको इसको लेकर बैठना है, इसको प्रैक्टिस करनी है, बहुत ही ईजी हो जाएगा आपके लिए करने के लिए, ठीक है। इसके बाद आ जाता है आपका लास्ट जो कि है कॉशिस इंटीग्रल फार्मूला, ठीक है। कॉशिस इंटीग्रल फार्मूला इस चैप्टर में, इस वाले चैप्टर में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड बच्चों को लगता है, बट ये इसका लास्ट पोर्शन है और अगर आप 65 प्लस स्कोर करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आपको इसको भी करना चाहिए। बट अगर आप सिर्फ पास होने को देख रहे हैं तो ऊपर के जो दो पॉइंट्स हैं सिंपल वाले उनको आप कर लेंगे तो that will be sufficient for you और इतने पे आप पास हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट चैप्टर आता है वो आता है हमारा वेक्टर, जो कि है हमारी लास्ट यूनिट। सो इस लास्ट यूनिट के अंदर जो कि हमको इंपॉर्टेंट चीज़ें gradient, divergent and curl with direction derivatives बहुत ही सिंपल पड़ता है यहाँ पर आपको, ठीक है। सबसे सिंपल पोर्शन है, मतलब एक छोटे छोटे जैसे टॉपिक्स होते हैं, थोड़े बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट्स होते हैं, उसी के अंदर हमारा ग्रेडियंट, डाइवर्जेंट, कर्ल और डायरेक्शन डेरिवेटिव्स आता है। उसके बाद आता है हमारा स्टोक्स थ्योरम और लाइन इंटीग्रल, ठीक है। तो आपको एक चीज़ यहाँ पर याद रखनी है कि इसमें स्टोक्स थ्योरम और लाइन इंटीग्रल आपको अगर सीखना है तो कहीं ना कहीं आपको ग्रेडियंट आना चाहिए, ठीक है। और आप ग्रेडियंट सीखेंगे तभी आप डाइवर्जेंट सीख पाएंगे, तभी आप कर्ल सीख पाएंगे और तभी आप, अ, डायरेक्शन डेरिवेटिव्स निकालना सीख पाएंगे, ठीक है। बट आपको एक बात बता दूं कि आपने अगर ग्रेडियंट निकालना सीख लिया, बहुत ही सिंपल चीज़ है, आपने ग्रेडियंट निकालना सीख लिया तो डाइवर्जेंट और कर्ल निकालना बहुत आसान है, बिकॉज दो अलग अलग वेक्टर्स का मल्टीप्लाई करना ही होता है। एक में डॉट प्रोडक्ट करो तो वो आपको डाइवर्ज, डाइवर्जेंट दे देता है, एक में कर्ल निकालना है तो उसमें क्रॉस प्रोडक्ट करो तो आपको कर्ल दे देता है, और डायरेक्शन डेरिवेटिव्स निकालना भी उसी के कंपैरिजन में बहुत सिंपल होता है। उससे आपको स्टोक्स थ्योरम और लाइन इंटीग्रल पढ़ना होगा। सो ये वाला चैप्टर है जो आपको फुल्ली कवर करना होगा, आप किसी भी टाइप के स्टूडेंट हैं, बिकॉज ये वाले, अ, चैप्टर को आप टारगेट कर सकते हैं, ये किसी पे डिपेंड भी नहीं करता है, अपने आप में कंप्लीट चैप्टर है, छोटा सा चैप्टर है। इसको आपने पढ़ा, इसके नंबर पूरे खींचे, उसके बाद जो मैंने पहले के आपको जो जो टॉपिक बताए पढ़ने के वो वो आपने पढ़े, इतने में आपका जो इतना बड़ा इतना वास्ट एम टू का सिलेबस है वो पूरा कवर हो जाएगा और डेफिनेटली आई कैन गारंटी कि आपको बहुत अच्छे मार्क्स सिर्फ इतने पोर्शन में आ जाएंगे। तो जो बहुत बड़ा सिलेबस था हमको ने उसको छोटा सा कर दिया है, और जितने भी टॉपिक्स इसके अंदर लिखे हैं, अगर कोई अच्छा पढ़ने वाला बच्चा भी है सिर्फ यही यही टॉपिक, अ, अपने तैयार करके इसको टिक मार लेता है तो डेफिनेटली उसके बहुत ही अच्छे मार्क्स आ जाएंगे, ठीक है। बहुत अच्छे इन द सेंस 65 प्लस आ जाएंगे और बहुत अच्छा स्कोर कर लोगे अगर आपने इन्हीं टॉपिक्स को पकड़ के एक एक करके कंप्लीट किया तो।
और इसी के साथ साथ अगर आप और भी वीडियोस कुछ सेम इसी टाइप से यूनिट वाइज चाहते हो कि मैं आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताऊं या फिर क्वेश्चंस भी बताऊं, तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए। इस पर जैसा रिस्पॉन्स होगा उस हिसाब से मैं इस आपको नेक्स्ट वीडियो का रिस्पॉन्स दूंगा। और जितना ज़्यादा कमेंट्स होंगे उतना ज़्यादा मुझे मोटिवेशन मिलेगा। वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ, ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और मैं इस टॉपिक को पकड़कर इसके ऊपर आगे और भी वीडियोस डालता रहूँ। तो आज के इस वीडियो के लिए बस इतना ही। तब तक के लिए अच्छे से पढ़ाई कीजिए। धन्यवाद।